अस्सलामों अलेकुम नाजरीन, कुछ ड्रामास को देखकर हमारे हम्दर्टियां फॉरण हीरो और हीरोईन के साथ हो जाती हैं, क्यूंकि इनकी सैड स्टोरी हमारे दिल को छू जाती है, आज के वीडियो में हम आपको गजिश्टा दो सालों के ड्रामास के बारे में बात करे जिनकी स्टोरीज बहुत ही जादा उदास माजू पर हैं, लेकिन वीडियो का आगास करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करतें, ताके हम आपकी इंटेटेन्मेंट के लिए हर पहला आपकी स्क्रीन पर माजूद रहें ड्रामा सीरियल नंड नंड ड्रामा अपने आगास से ही नाजरीन की तवच्छे हासल करने में कामियाब रहा, ड्रामे की सैट थीम नंड भावी के रिवायति रिश्टे पर मपनी है, मगर इसके बावजूद ये साल 2020 के जादा रेटिंग्स हासल करने वाले ड्रामों में श बालों के पैंस तो बेहत कमाल के होते थे, ड्रामे की कहानी एक ऐसी नंड के गिर्द घूमती थी, जो भाईयों की सिंदगी में बेजा मुदाखलत की शौकीन थी, इसकी इसी मुदाखलत और साजिशों की वचे से इसके भाईयों का घर तूर गया, फाइजा हसन जिसने मन तरंदास में अदा किया कि ये लोगों का पसंदी ता बन गया, ड्रामे की कास्ट में मिनाल खान, शेहरो सब्सवारी, एजास असनम, फाइजा हसन, प्यास सूमू, टीबु शरीफ, सुम्बल अनसारी, जवेरिया सौूद, महविश कुरेशी और दीगर अधाकार शामल हैं ड्रामा प्यार के सद्के ने नाजरीन के दिलों में जगे बनाई, उनके हर किर्दार ने जानतार अधाकारी और जबरदस्त कहानी के वचे से दात समीटी, लेकिन अगर इसकी कहानी पर नजर दुडाई जाए तो ये सैड और उदास कर देने वाली कहानी है, प्यार के सद् पहले बाप ने डरा धमका कर उसकी शक्सियत को मस्क कर दिया, और युमना सैदी उसकी बीवी के रूप में नजर आई, जो इंतिहाई खुबसूरत लेकिन बेवकूफ थी, उसका सौतेला ससर ही उससे शादी का खाहिश मन होता है, और बाद अज़ा अपने अन्जाम को पह रादी करना चाहता है, ड्रामे में बिलाल अबास ने अधिका और हो के बेटे और सिरहा अस्खर ने बेटी, युमना सैदी ने उनकी बहुका के दार निभाया, ड्रामे की कहानी जंजबील आसिम शाह ने लिखी और उसे निजी टीवी से बनशर किया गया, ताहम ये ड्रा रामा इख्तिताम को पहुँशने के बाद, पेमरा ने समाजी और मजभी एक्तार की मनाफी मुवात की बिना पर इसकी नशर पर पाबंदी लगा दी, ड्रामी की कुल 30 एक साथ थी, ड्रामा सीरियल औलाद, ड्रामा सीरियल औलाद की कहानी एक सबकामूस और अदास कहानी ह जिसमें बताया गया कि आउलाद को माबाब पर किए जल्म का अहसास होता है तब तक वो इस दुनिया से ही कूच कर चुके होते हैं ड्रामे में माबाब की कुर्बानी और बदले में उन्हें मिलने वाले सिले के बारे में दिखाया गया ड्रामे की कहानी हकीकत के करीब तर होने की वज़े से लोगों को बहुत पसंद आई ड्रामा ओलाद की हिदायतकारी के फराइज आबिस रजा ने अन्जाम दिये ड्रामे की कास्ट में मुहमेद एहमेद मरीना खान, हसन न्याजी, फुरकान कुरेशी, नबीला सुबेरी, सुनीदा मार्शल और हिना जावेद शामिल हैं ड्रामा सीरियल आखिर कब तक ड्रामा सीरियल आखिर कब तक में एक कमझोर लड़की को दिखाया गया जो अपना दिफा भी नहीं कर सकती और ये चीज सैट कर देने वाली है एक मर्द उस पर किस कदर हावी हो रहा है वो बजाए खुद को बचाने के खुद को उसके रहमों करम पर छोड़ देती है इस ड्रामे में एक टीचर का करदार मस्क होते हुए दिखाया गया और ये बहुत ही अफसूस का मकाम है कि उस्ताद जो कौम के मौमार हैं वही कौम की बेटियों की इज़त से खेलने लग जाएं ड्रामे में उष्णा शाह और सिर्हा असकर ने मरकजी किद्दार अदा कि ड्रामा सीरियल राजे उल्फद रुमानवी ड्रामा राजे उल्फद भी नाजरीन में बेहत मकबूल हुआ जिसने ये पेगाम दिया कि महबत एतबार का नाम है पर ड्रामे का इक्तिताम महबत करने वालों को बेहत दुखी कर गया ड्रामे में यमना जैदी ने मुश्द का मरकजी किद्दार अदा किया और शहजाद शेख ने उसकी महबत इर्तिजा जबके गोहर रशीद यमना के शाहर इसमाईल की किद्दार कोमल अजीद खान यमना की दोस्त और बाद अजाद धोके बास दोस्त सहबा के तार पर नज़र आई रासे उल्फत की कहानी मुश्द के गिर्द गूमती है जो अपने वालिदें के उसूलों के मताबक जिन्दगी गजारती है लेकिन बाद अजान तालीम के हसूल के दोरान वो अपनी दोस्त सहबा के मौडनलाई स्टाइल से मतासर होती है ड्रामे में दिखाया गया कि सहबा और मुश्द के दोनों ही इर्तिजा को पसंद करती है और इर्तिजा मुश्द के महबत में मुबतला होता है लेकिन सहवा की चाल में भसकर मुश्च की महबत को ठुकरा देता है जिसकी बाद उसकी शादी इसमाईल से हो जाती है ड्रामे के इक्तिताम पर सहवा की हकीकत सामने आने पर इर्टिजा मुश्च का मुन्तजर होता है लेकिन वो इसमाईल का इंतिखाब करती है ये ड्रामा 38 एक साथ पर मुश्तमिल था और इसकी कहानी माहा मलक ने तहरीर की है यूं तो ये ड्रामा सीरियल बहुत जादा पसंद किया गया लेकिन गौहर रशीद को यमना का शोहर दिखाने पर नाजरीन यही सवाल करते दिखाए दिये गए कि अकसर ड्रामों में मुहबत में नाकामी करने वाली लड़कियों के शोहर के तौर पर उन्हें ही क्यूं चुना चाता है ड्रामा सीरियल मुकदर एक और ड्रामा सीरियल मुकदर उदास कर देने वाली कहानी है मुकदर की कहानी जागिरदार सैफर रह्मान यानि के फैसल कुरेशी को एक आरचे यानि के मदीहा इमाम से पहली नसर में महबत हो जाती है जो पहले से किसी और की मंगेतर होती है जल्द ही उसकी शादी अपने ममुजाद हारिस से होने वाली होती है लेकिन सैफर रह्मान ड्राइमा को एकवा करके उस से जबर्दस्ती निकाह करता है और उसे अपनी हवेली की बीवी सरकार का दरजा देता है ताहम ड्राइमे में फैसल कुरेशी की मौत उसके बाद राइमा को उस से महबत में तनहा जिन्दकी गजारते दिखाया गया ड्राइमे की मकबूलित के वचे बनियादी तोर पर फैसल कुरेशी की अदाकारी बनी लेकिन जबर्दस्ती निकाह और आखर में मरकिजी किद्दार की मौत ने नाजरीन को मायूस भी किया ड्रामी की कहानी अकबाल बानों ने तहरीर की जो 38 एकसाथ पर मश्तमिल थी ड्रामा सीरियल पर देज आजकल एर वाई पर चलने वाला ड्रामा सीरियल पर देज इस कदर अदास और दुखी कर देने वाला है जिसे देखकर यकिनन हर किसी के आंसों निकल रहे होंगे जुबेदा यानिके शाहिसता लूधी की बेटी का किरदार एक ऐसी औरत का है जिसका शाहर बाहर कमाने की गर्ष से है वो ससरालवालू के जल्म and सितन का शिकार है उसकी बच्ची का किरदार जिस ट्रायल स्टार ने अदा किया है उसकी कमाल अदाकारी देखने के काबल है मापीचारी सारह दिन घर के काम करती है वो चार साला बच्ची पढ़ती भी है और अपने तीन माँ के भाई को संभालती है उसे फीरे पिलाती है और थोड़ी थोड़ी देर बाद माँ को किचन में जाकर रिपोर्ट भी देती है कि सब अच्छा है लेकिन जब उसका भाई गिरता है किस कदर खौफ सदा होता है ये लम्हा वाकई वियर्स की जान निकालने वाला होता है इस ड्रामा सीरिल में परीना खान ने हिदायत कारी दी है जबके ड्रामी के प्रोड्यूसर हुमायू साइद और नदीम बेग हैं जबके अदाकारों में सर्मत खुसर, बुश्रान सारी, गोहर रशीद, दुरेफशा सिलीम, शर्मीन अली और अफान वहीद शामिल है ड्रामा सीरिल मुझे खुदा पर यकीन है मुझे खुदा पर यकीन है ड्रामा सीरिल में, हमें घर को तूटते हुए और बच्चों को अपसर देखते हैं ये चीज एक वियूर को अदास कर देने वाली है मुझे खुदा पर यकीन है कि कहानी एक नाजवान लड़की के गेर दुग खुमती है जो अपने शोहर हमाद और दो बच्चों के साथ खुशकवार जिन्दगी बसर कर रही होती है लेकिन दो खावतीन के मजबूरे की हालत में, इनके घर के किराएदार बनने के बाद, इनके खुशहाल जिन्दगी गलत फहमियों का शिकार हो जाती है इस ड्रामे को मारूफ हिदायतकार सल्मान खांची ने इंतहाई शानदार अंदास से खस्बंद किया है ड्रामे के मरकजे किरदारों में आगा अली, निम्राखान, यश्मा गिल और दीकर शामिल है ड्रामा सीरियल रकीब से ड्रामा सीरियल रकीब से 20 साला बिच्ड़ी महबूबा को फिर से देखकर उसको घर में रखने की उदासी भरी कहानी पर मश्तमिल है ड्रामे की खास बात ये है कि ड्रामे में हर किरदार अंदर से परिशान है लेकिन वो इसका इजार उस तरहा नहीं करता बलके खुद को मजबूत दिखाता है रकीब से में हर किरदार अपनी जगे मजबूत और हकीकी सिंदगी के करीब है अधिका क्यानी ने पहली बारत अकारिक के मैदान में कदम रखा इस ड्रामा सीरियल ने नाजरीन को रूलाने पर मजबूर कर दिया ड्रामे में अधिका क्यानी और नुमान इजास की जोड़ी को बहुत जादा पसंद किया गया बहनोई और सालिक के दर्मियान इश्क महब्बत की कहानी पर घूमने वाला ड्रामा जलन मुदाहों की तवचे के साथ साथ सोशल मीडिया पर बहस का हिसा भी बना ड्रामा सीरियल में मौशे की तल हकीकतों को दिखाया गया ड्रामे की कहानी सिद्रा सहर इमरान ने लिखी थी और ये ड्रामा 21 इकसाथ पर मुश्तमिल था तो विवर्स ये थे वो सेट ड्रामे जिन्हें देखकर कोई भी खमकीन हो जाए यकिनन ये कहानिया इसी दुनिया से ली गई हैं अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा